हलो फ्रेंट्स दिल से सौगत करता हूँ आप सभी का गवर्मेंट जाप्स जानकरी पर एक बार फिर से आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज और हस्पिटल की रेकृट्मेंट यानि की GMCH की तरफ से 2020 के लिए स्टाफ नर्स के लिए रेकृट्मेंट हो रहे है जो भी केंड़ेट्स दिप्लमा इन G&M और B.Sc नर्सिंग में कर रहे हैं उनके लिए बहुत इस अपुछनिट है तो इसकी पूरी जानकरी में आपको डीटेल में बताने वाला हूँ जैसा कि कब तक अपलाई कर सकते हो आई तक देखने से ही आपका डाउट और सवाल क्लियर होगा तो बिना टाइम गवाई चलिए इस वीडियो को शिरू कर लेते हैं उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यहां से लाल बटन को अन करके सब्सक्राइब कीजिए साधी साथ बगल में बेल नर्सिंग में कर रक्या है वो उनके लिए बहुत ही सुनहिरा मोका है गोर्मेंट मेडिकल कॉलेज एंड हस्पिटल जेम च की तरफ से 112 वेकंस निकलिये स्टाफ नर्स के लिए इसके लिए कॉलिपकेशन तो आलरडी मैं आपको बदा चुका हूँ डिपलमा इन जेने मॉर बीएसी नर्सिंग में 37 एर्स की आई सीमा रखी गए बहुत ही अच्छी बात है 37 एर्स मैक्जिमम एज लिमिट रखी गई है सेलेक्शन आपका रिटेन टेस्ट के आधरित कर दिया जाएगा इसके लिए इंटर्यू नहीं रहेगा सिफ आपका रिटेन टेस्ट रहेगा सा आटार हजार 30 रुपए से स्टार्ट होती है और आगे भी बहुत जाके बहुत ही अच्छी साल्र मिलनाए वाली है आपको फ्यूचर में भी आप आनलाइन में अपलाई कर सकते हो अपलाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में में प्रोवेड कर दूँगा अपलाई के लिए 500 रुपए की है रिजर्डो और एक सर्विसमें लोगों के लिए कोई भी फीज नहीं रखी गई है जापको लोकेशन है चंडिगाड और इंपार्टर रेट्स की बात करी जाए तो 6 पेपरोवेड 2020 तक आप इस एक्जाम के लिए अपलाई कर सकते हो इसकी अप्श 2 पर एक बज़े से पहले ही आप इस एक्जाम के लिए अपलाई कर सकते हो कुछ दो दो दिन बचये तो मैं तो क्यता हूँ अपलाई कर लीजेगा इससे पहले आपका डेट चला जाए तो तो सो कैसे आपको एव वीडियो लगी नीचे कमेंट में हमें बता दृजेगा